भारतीय संस्कृति में पति और पत्नी का रिश्ता बहुत ही पवित्र रिश्ता माना जाता है। विवाह के बाद लड़की को एक नए घर में, नए लोगों के बीच, नए वातावरण, नई संस्कृति, नए रीति रिवाजों का सामना करना पड़ता है। वह एक बिल्कुल ही नई दुनिया में प्रवेश करती है जहां पर उसका अपने ऊपर भी पूरा अधिकार नहीं होता है। वह अपने पति को अपना तन, अपना मन, सब कुछ सौंप देती है। उसके सपने अब अपने पति के सपनों के साथ जुड़ जाते हैं। इस बिल्कुल ही नए माहौल में किसी को भी सामंजस्य बनाने में समय लगता है। उसको अपने पति, उसके घर वालों के आदतों का, उनकी अपेक्षाओं का भी पूरी तरह से ज्ञान नहीं होता है। ऐसे में उसके पति और ससुराल वालों को उसके साथ बहुत ही प्रेम और सहयोग से पेश आना चाहिए। उसका हर तरह से मार्गदर्शन करना चाहिए, उसका उत्साह बढ़ाना चाहिए। लेकिन अगर इस प्रारंभिक अवस्था में उसे बात बात पर टोका जाए, उसके कार्यों में गलतियां निकाली जाए, उसे या उसके घर वालों को बुरा भला कहा जाए, उस पर बहुत पाबंदियां लगा दी जाए, उसके ऊपर उसकी इच्छा के विपरीत जबरदस्ती कोई भी कार्य करने के लिए दबाव बनाया जाए तो नववधू के मन मस्तिष्क में एक नकारात्मक छवि बन जाती है जो आसानी से मिटती नहीं है। इसका परिणाम भविष्य में घर में कलह के रूप में सामने आता है और घर में कलह इस धरती में साक्षात नरक के समान है। यदि घर में कलह होती हो, pati patni के बीच सामंजस्य की कमी हो, दोनों के बीच संबंध अच्छे नहीं रहते हो तो यहाँ पर बताए जा रहे उपाय करें। एक, जीवन साथी का सानिध्य। स्थायी प्रेम पाने के लिए एक लाल कागज पर सुनहरे पेन से अपना व जीवन साथी का नाम लिखें। इसे एक लाल रेशमी कपड़े में दो गोमती चक्र, 50 ग्राम पीली सरसों के साथ एक पोटली की तरह बांध लें। फिर इस पोटली को किसी भी शुभ दिन के शुभ मुहूर्त में कपड़ों वाली अलमारी में कहीं छिपा कर रख दें। एक वर्ष बाद इसे किसी नदी या बहते हुए पानी में प्रवाहित कर दें और फिर इसी तरह की नई पोटली बना लें। इस उपाय से pati patni के मध्य प्रेम बना रहता है। ये उपाय पति या पत्नी दोनों में से कोई भी कर सकता है, लेकिन इसे गोपनीय तरीके से करें। दो, यदि पति या पत्नी का ध्यान किसी और की तरफ आकर्षित हो गया हो या pati patni के बीच अनबन होती हो या एक दूसरे के प्रति उदासीन हो गए हो तो जमुनिया नग पर्पल एमेथिस्ट 10 से 15 रत्ती के बीच का चांदी या सोने के लॉकेट में बनवाकर उसे पूजा के समय गंगा जल और कच्चे दूध से धोकर किसी भी शुभ दिन के शुभ मुहूर्त में धारण कर लें। इस उपाय को करने से दोनों के मध्य गलतफहमियां नहीं आती है, दोनों एक दूसरे को भली भांति समझने लगते हैं, दोनों एक दूसरे के सुख दुख में साथ बने रहते हैं।